नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं गुजरात और Royal Challengers Bangalore के बीच लीग का आखिरी मुकाबला होने वाला है उसकी। जैसा कि आपको पता ही है, आज दो मुकाबले होने वाले हैं। अब हम बात कर लेते हैं इस मैच में आप कैसे विन कर सकते हो Megapari पे। देखो, आपको पता ही है Megapari, one X bet, mail bet, line bet, ये ऐसी कंपनी है जिनमें आप ऑनलाइन अर्निंग करके क्रिकेट पर प्रेडिक्शन करके या अदर स्पोर्ट पर प्रेडिक्शन करके यहाँ से अर्निंग कर सकते हो। तो इसी तरह की यहाँ से भी आप हमारे चैनल से भी अर्निंग कर सकते हो अगर आप आगे जुड़े रहते हो तो। अभी देखो IPL चल रहा है तो IPL में लोग बैटिंग करते हैं, सेशन पे भी खेलते हैं, टोटल वगैरह इन सब पे भी खेलते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिसमें आप सेशन को भूल जाओगे और विन लॉस को भी भूल जाओगे। जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, अगर उस तरीके से आप खेलते हो, ठीक है, तो आप 98% तक यहाँ से विन करोगे। कहने का मतलब यही है कि आप जो अगले जो 4-6 मैच आने वाले हैं उन सबको आप विन कर सकते हो अगर थोड़ी सी देर यहाँ पर टाइम दे दिया इस वीडियो के लिए तो आपने। वो कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। देखो, अगर आप सेशन खेलते हो, पावर प्ले में भी खेलते हो, तो उसके लिए मैं बता देता हूँ। अभी आप इस सीज़न देख रहे हो सभी टीम लगभग 45 प्लस रन बना रही है पावर प्ले में, भले ही उसका 1-2 विकेट चला जाता है फिर भी उसके बाद रन बना देती हैं, ठीक है। तो आप ये तो फिक्स हो गया पावर प्ले में आपका। अगर आप सेशन खेलते हो पावर प्ले का तो 45 रन लगा दोगे तो आपका पास हो जाएगा पावर प्ले का। जैसे ये वाला है, ये थोड़ा सा कम हो जाए, 45 तक आ जाए, 46.5 है अभी, तो 45 तक आ जाए तो यहाँ लगा देना, कोई दिक्कत नहीं है और आ भी जाएगा, ठीक है। फर्स्ट टीम खेले या सेकंड टीम खेले, दोनों एक जैसी टीम है, अच्छी टीम है, दोनों के प्लेयर अच्छे हैं। और मैं तो ये कहता हूँ RCB अगर पहले बैटिंग करती है ना तो और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा हमारे लिए, क्योंकि वो थोड़ा और अच्छा है, ओपनर्स हैं उनके पास। अच्छा, आपका ये क्लियर हो गया, पावर प्ले में 45 रन हो गए, ठीक है, यहाँ से आप विन कर लिया। अगर आप 20 ओवर का लगाना चाहते हो कि भैया मैं 20 ओवर में कितने रन बनाएंगे उसका प्रेडिक्शन अभी कर लेता हूँ, कैसे होगा। देखो कोलैप्स की तो कोई गारंटी नहीं है, उसमें तो कुछ भी हो सकता है। अगर एक तरीके से ये जैसे चल रहा है मैच ऐसे ही चलता है तो इस ग्राउंड पर क्या ऐसा हो सकता है। सबसे पहले मैं पिच रिपोर्ट बता दूँ, फास्ट पिच है, यहाँ पे अच्छा खासा रन बनता है, हाई स्कोरिंग मैच होते हैं। बेंगलोर, बेंगलोर के चिन्नास्वामी में ये मैच है तो आपको पता ही है यहाँ पे कितना स्कोर बन सकता है। 200 रन भी पहली टीम बनाती है तो सेकंड टीम आराम से उसको चेज कर लेती है, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता चल गया कितना रन बन सकता है, एक एक्सपेक्ट हो गई, लेकिन आपको करेक्ट निकालना है कि आपको विन करना है भाई, आपको तो पैसा, तो कैसे विन करोगे। देखो फर्स्ट 6 ओवर में आपने लगाया 45 रन, ठीक है, RCB खेल रही है या कोई भी खेल रही है, चलो मैं मान के चल देता हूँ 50 रन बना लेगी, फर्स्ट सिक्स ओवर में मैंने पचास किया। अब देखो मैंने सेशन का अलग बताया आपको और ओवरऑल का अलग बता रहा हूँ, दो चार पाँच रन के चक्कर में मत पड़ो आप, मेरे जो कह रहा हूँ वो बता दीजिए। सिक्स ओवर में पचास रन बना लिए, स्टार्टिंग में रन बनते हैं और लास्ट में रन बनते हैं। अब आप क्या करोगे, बीच के सात ओवर छोड़ दीजिए चौदह में से, और लास्ट के सात ओवर में क्या होगा, सात ओवर में दस की रन रेट से रन बनेंगे, सत्तर रन यहाँ पे हो गए। कितने हो गए, तेरह ओवर में एक सौ बीस रन बना देंगे ये लोग। क्लियर दोस्तों, तेरह ओवर हो गए आपके, ठीक है, एक सौ बीस रन हो गए। अब सात ओवर बचे इनके, सात ओवर में मान के चलो ये साठ रन बनाते हैं, तो स्कोर कितना हुआ, एक सौ अस्सी रन। तो भैया देखो साठ रन कहाँ से लिए मैंने, ये भी बता देता हूँ आपको। सबसे पहले जैसा कि आपको पता है मिडिल ऑर्डर में जो विकेट चली जाती है और पावर प्ले के बाद थोड़ा सा रन रेट कम हो जाता है, उसके चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो अगर हम एवरेज माने दस की रन रेट से बना रहे हैं तो वो साढ़े आठ की रन रेट से तो बनाएंगे ही कम से कम सात ओवर में, एक दो ओवर चला जाएगा कम का, लेकिन अगला ओवर ऐसा हो सकता है बीस बाईस रन का, अठारह रन का, पंद्रह रन का, इन का दस रन का, नौ रन का, ऐसे आते हैं। तो एक एवरेज हम लेके चलते हैं मिडिल के सात ओवरों में साढ़े आठ की रन रेट से, तो उनसठ मतलब साठ रन के करीब हो रहे हैं। तो इस हिसाब से मैंने आपके लिए निकाला है ये। अब समझ में आ गया आपको, एक सौ बीस रन बना लीजिए आप शुरू के छः ओवर और लास्ट के सात ओवर में, और मिडिल ऑर्डर में ये कम से कम सात ओवर बचेंगे, उसमें साठ रन बनाने हैं तो एक सौ अस्सी रन तो ये मिनिमम बना देंगे। अब क्या होता है, ये चीज़ हर मैच में अप्लाई नहीं करना है आपको। आपको देखो ये हाई स्कोरिंग मैच है तो इस वजह से आपको ये अप्लाई करना है। अब क्या होगा, दस की रन रेट से भी खेलते हैं, पंद्रह की रन रेट से भी खेलते हैं, बारह की से भी खेलते हैं, ग्यारह की से खेलते हैं, तो एक आपका एक एवरेज निकल के आ गया है कि भैया एक सौ अस्सी रन तो बन ही जाएगा। स्टार्टिंग में दस ओवर में सौ रन बना देते हैं ना, ठीक है, तो कुछ ओवर ऐसे भी आएंगे जिसमें दो रन भी आते हैं, पाँच रन भी आते हैं, चार रन भी आते हैं। कुछ ओवर ऐसे भी आएंगे जिसमें एक पंद्रह रन भी आते हैं, अठारह रन भी आते हैं, पच्चीस रन भी आ जाते हैं। तो उन सबको कैलकुलेट करके एक मैंने एक आपके तरीके से बताया है कि भैया यहाँ पे अगर आप टोटल पे जा रहे हो, यहाँ पे टोटल का दिया होगा, जैसे यहाँ दस ओवर का आठ ओवर का दिया गया है ना, जैसे दस ओवर उन्होंने दे दिया सतासी पॉइंट फाइव रन, तो मेरे हिसाब से ये बने ना बने दस ओवर में सतासी पॉइंट फाइव, इसने चलो मान लीजिए इसको नब्बे मान लीजिए दस ओवरों में इन्होंने बताया, और मेरे हिसाब से ये बन सकता है। लेकिन दस ओवर में करोगे तो नहीं, बीस ओवर के हिसाब से करोगे, नब्बे प्लस नब्बे एक सौ अस्सी का यहाँ पे बन जाएगा। और इस चीज़ को ये भी बता रहे हैं हमसे।
है ना। यहाँ पे अट्ठासी रन दस ओवर में वन पॉइंट नाइन रन की रन रेट से दे रहे हैं, तो बन सकता है भाई, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। सेशन खेल रहे हो तो एक सौ अस्सी पे लगा देना, मैं चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ बन जाएंगे फर्स्ट टीम पे जो भी खेलेगी, ठीक है। यहाँ से आपको क्लियर हो गया। दूसरा, अगर आप कहोगे कि भैया मेरे को ये Megapari पे आना है और आपके साथ खेलना है और आपकी वीडियो देखनी है और आपके प्रेडिक्शंस के हिसाब से करना है, मेरा सब कुछ फ्री रहता है, पहले बात बता रहता हूँ, ठीक है। अभी मैं अभी आप लोगों के लिए हर मैच में रिपोर्ट नहीं दूंगा, लेकिन इसी तरह से मैं समझाऊंगा। मैं ज़्यादा मोटा तगड़ा नहीं बताऊंगा आपको कि भैया इसको कर लीजिए, ये विन कर सकता है, वो विन कर सकता है। मैं एक जेन्युइन तरीके से चलना चाहता हूँ, मैं कोई अंतर्यामी नहीं हूँ कि भैया ये टीम जीतेगी वो टीम जीतेगी, जो अच्छा खेलेगी वो टीम जीतेगी। बस हमको उन उस मैच से पैसा जीतना है, उसके तुक्के से पैसा नहीं जीतना है। उसकी जो मैच जैसे चल रहा है ना उस हिसाब से चल रहा है। अगर चार पांच विकेट चले गए तो ये स्कोर एक सौ साठ भी हो सकता है, जल्दी चले गए तो। लेकिन एक सौ, देखो कल का मैच देखा आपने, कल वो खेल रही थी लखनऊ, लग नहीं रहा था डेढ़ सौ बनाएंगे, उसके बाद भी अच्छा खासा ठोक गए और विन भी करके चले गए, है ना। तो भैया मैं आपसे फिर यही कह रहा हूँ, IPL है ये, हाई स्कोरिंग मैच होने वाले हैं यहाँ पे। हर एक कोलैप्स का तो एक अलग रीजन हो जाता है उसमें, तो भैया हर एक बंदा का प्रेडिक्शन खत्म हो जाता है उसमें, कहने की ज़रूरत नहीं है। कोलैप्स तो एक अलग ही चीज़ हो गई कि भैया सभी के सब एक संग आउट हो गए पचास साठ रन पर, उसकी नहीं कह सकता। लेकिन जिस हिसाब से ये मैच चल रहे हैं सबके हिसाब से एक सौ अस्सी रन आराम से लगा दीजिए, बन जाएगा। नाइन्टी एट परसेंट मैं गारंटी ले रहा हूँ बीस ओवर में, ठीक है। दो तीन विकेट भी गिरे कोई दिक्कत नहीं है, बना लेगी कोई भी टीम हो फर्स्ट बैटिंग करने वाली। इस मैच के लिए कह रहा हूँ मैं, हर मैच के लिए थोड़ा सा अलग रहेगा, लेकिन फॉर्मूला यही रहेगा। पिच के हिसाब से रन कम बनेंगे। जैसे पिच स्लो पिच है तो स्टार्टिंग में आप पैंतालीस पचास साठ रन भी कर लीजिए स्लो पिच पर, क्योंकि सबको पता है पिच स्लो है, जो भी रन बनाएगा पावर प्ले में ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि बाद में रन बनते नहीं हैं, तो इसीलिए पावर प्ले में स्लो पिच पे भी पचास साठ रन बन जाते हैं। लोगों, लोग कहते हैं कि भाई स्लो पिच है, यहाँ स्कोर कम रहेगा, तो पावर प्ले में क्या करते हैं, पैंतीस रन चालीस रन देते हैं वो, कि भैया इतने मुश्किल बन सकते हैं या बन भी सकते हैं। मैं कहता हूँ पचास से प्लस ही बनता है स्लो पिच पे तो, क्योंकि हर आदमी को पता है कि भैया आगे हमसे रन नहीं बनेगा, स्लो पिच है, बॉल टच ही नहीं होगी बैट से, तो जो भी रन बनाने हैं अभी बना लीजिए पावर प्ले में। तो पावर प्ले में थोड़ा रन भी बन जाते हैं, और दूसरा क्या होता है, पिच भी सही रहती है, बॉल भी नहीं रहती है, तो रन बन जाते हैं इसी वजह से। तो इस तरीके से अगर आप खेलते हो तो अच्छा खासा अर्न कर लोगे। पहला मुकाबला ये आज का मैच मुंबई और हैदराबाद का होने वाला है। डेफिनेटली मुंबई ये विन कर ही जाएगा जहां तक मैं समझता हूं, और मुंबई मुंबई ये विन ही कर जाएगा, ठीक है। रही बात गुजरात की और बेंगलोर की, बेंगलोर को ये मैच हर हालत में जीतना ही जीतना है। रही बात गुजरात की, गुजरात अपने चेंजेस करेगी, उसको लॉस हार से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। शिखर भरत इस मैच को खेल सकते हैं और दूसरी तरफ कार्तिक की जगह पर अनुज रावत वहाँ पे खेल सकते हैं। ये छोटे मोटे आपके लिए प्रेडिक्शन है। अगर आप ड्रीम इलेवन में खेलते हो तो ड्रीम इलेवन में आपको RCB की तरफ से ओनली चार प्लेयर लेने हैं, मैक्सवेल लेना है, Virat Kohli लेना है, फाफ डु प्लेसिस ले लेना है और मोहम्मद सिराज लेना है। इसके अलावा कोई दूसरा प्लेयर ना लें तो ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। इसी तरह की आपको वीडियो चाहिए और Megapari से जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से आप ज्वाइन करके मेरे Promo code से आप ज्वाइन करते हो तो अच्छा खासा आपको बोनस मिलेगा। और हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हो WhatsApp GROUP में, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पे व्हाट्सअप और टेलीग्राम दोनों का ग्रुप मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए फ़ायदा होने वाला है आगे के लिए, ठीक है।